सो हेलो व्हाट्सअप, कैसे हैं आप सब? सो स्वागत है आप सबका आज के सेशन में, जहां हम कवर करने वाले हैं RTP. फिर से बोलो RTP MAY 23 के जितने भी नए नए सवाल हैं, तो कुर्सी की पेटी बांध लीजिए, पानी की बोतल लेके बैठ जाइए, क्योंकि बड़ा मजा आने वाला है। मैं RTP के आपको सिर्फ वही टॉपिक्स कराऊंगा, वही क्वेश्चंस कराऊंगा जो हमने क्लास में कवर करनी रखे, ठीक है, जो बेसिकली नई नई चीजें इंस्टीट्यूट ने एकदम गरम गरम डाली हैं। मजा आ जाएगा आपको ये सेशन देख के। एंड वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज अपनी अटेंडेंस जरूर लगा देना। देखो क्लास क्या होता है ना, क्लास में अगर हम अटेंडेंस लगाते हैं प्रेजेंट सर प्रेजेंट मैम, तो इससे क्या होता है ना, हम खुद अटेंटिव हो जाते हैं और सेशन का पूरा लुत्फ उठाते हैं। तो अगर अभी चाहो तो वीडियो को पॉज करो, अपनी अटेंडेंस लगाओ, वीडियो को लाइक करके, एंड स्टार्ट करते हैं इस सेशन को एकदम धुआंधार रॉकिंग तरीके से। पूरा अटेंशन चाहिए देखो मुझे आपका, अगर आप अटेंशन दोगे आपको सारी की सारी चीजें समझ भी जाएंगी, याद भी हो जाएंगी, मजा आ जाएगा, ठीक है। So let's start with the session and start करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। CAP CAP is the auditor of Master Data Limited for the year 21-22, ठीक है, इस लाइन में तो कोई नई बात नहीं थी। Company request the auditor, auditor से रिक्वेस्ट किया गया to undertake an exercise involving verification of trade receivable for the half year ending 30th September 21। मुझे एक बात बताओ, ऑडिट तो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स का होता है, ठीक है, और जब हम ऑडिट करते हैं तो हमारा काम होता है रीजनेबल अश्योरेंस देना that the financial statements as a whole are free from material misstatement. But यहां पे ये हमसे एक इंडिविजुअल मैटर के ऊपर क्या चाह रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ वेरिफिकेशन करवाना चाह रहे हैं। क्यों करवा रहे हैं, देखो आगे बता रहे हैं। Company wants to be satisfied that trade receivables are properly confirmed and reconciled. कहीं ना कहीं आपका जो फोकस है वो इसी चीज के ऊपर है कि क्या ट्रेड रिसीवेबल से प्रॉपर कंफर्मेशंस ली गई हैं, जो 505 में हम जनरली एज अ ऑडिटर लेते हैं। हम जब लेते हैं उससे पहले कंपनी भी लेके रखती है, तो कंपनी भी ये इंश्योर करती है कि ट्रेड रिसीवेबल के बैलेंस के लिए प्रॉपर कंफर्मेशन आ रही है एंड प्रॉपर रिकंसिलिएशन बना रही है। इन दिस रिगार्ड हमारा एज एन ऑडिटर काम क्या है, to verify, again verify the arithmetical accuracy. Please focus करना, क्या आपको इसमें से रीजनेबल अश्योरेंस की खुशबू आ रही है या एब्सोल्यूट अश्योरेंस की? प्लीज अपने दिल से सवाल पूछो, क्या हमको यहां पे सिर्फ एक रीजनेबल अश्योरेंस देनी है या हमको बताना है कि क्या ट्रेड रिसीवेबल्स के बैलेंस 100% एक्यूरेट है? The answer is 100% accuracy की तरफ जा रहे हैं, रीजनेबल अश्योरेंस नहीं। क्या बोला है, verify the arithmetical accuracy, obtain confirmation of trade receivables. अब हमको बोला है ट्रेड रिसीवेबल्स की कंफर्मेशन लो एंड इंश्योर करो verification of proper reconciliations with the confirmation. He is in a dilemma. अब बताओ डिलेमा में कौन है, कंपनी या ऑडिटर? ही किसके लिए यूज किया है सर? ऑडिटर के लिए। Auditor is in a dilemma as to whether he can give a reporting providing assurance to the company in this respect. क्या ऑडिटर इस तरह का असाइनमेंट ले सकता है? अगर हाँ या ना, जो भी आपका गाइडेंस है उसको आपने प्रॉपर रीजनिंग के साथ बताना है, ठीक है। Assume that the above exercise can be undertaken.
मुझे एक बात बताओ, क्या आंसर इन्होंने पहले ही बता दिया? आपसे इन्होंने क्या बोला था कि हमको बताओ क्या हम इस तरह की अश्योरेंस दे सकते हैं? खुद ही बोल दिया हाँ दे सकते हो, और इसके ऊपर कोई लीगल बार नहीं है। लीगल बार का मतलब होता है कोई लीगल रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आप इस तरह की एक्सरसाइज कर सकते हो। अब क्वेश्चन में ही हमको कहीं ना कहीं खुशबू आ गई थी कि यहां हम रीजनेबल अश्योरेंस नहीं एब्सोल्यूट अश्योरेंस देने वाले हैं। अब सर एक बात बताओ, एब्सोल्यूट अश्योरेंस किसमें कवर होगी? आपने एस क्यू सी वन पढ़ा है? हाँ सर, उसका इससे कोई रिलेशन नहीं है, but let's draw something. S Q C one का नाम क्या था? क्वालिटी कंट्रोल। किसके लिए? For firms which perform audit review, come on come on come on, audit review and other related service engagement. मुझे बताओ क्या ये ऑडिट है? नारे बाबा ना। ऑडिट का क्या मतलब है? रीजनेबल एश्योरेंस। ये तो हमसे एब्सोल्यूट मांग रहा है, तो ये ऑडिट तो नहीं है। क्या ये रिव्यू है? मैंने कहा नहीं। क्यों सर? रिव्यू का मतलब होता है लिमिटेड एश्योरेंस। सीए इंटरमीडिएट में हम डिफरेंस पढ़ते हैं इसका कि ऑडिट और रिव्यू में क्या फर्क है। ऑडिट का मतलब है रीजनेबल एश्योरेंस, रिव्यू का मतलब है लिमिटेड एश्योरेंस। तो रिव्यू तो ऑडिट से भी खराब है। ये हमसे मांग रहा है क्या? वेरिफिकेशन। कहीं ना कहीं एब्सोल्यूट एश्योरेंस दो कि जो ट्रेड रिसीवेबल्स है उसका बैलेंस 100% मैच कर रहा है विद द कंफर्मेशन। अगर नहीं कर रहा तो आप इसकी रिकंसिलेशन वगैरह को वेरीफाई करके चलोगे। तो एक बात बताओ, इसको इन्होंने क्या बोला? इसको इन्होंने एब्सोल्यूट अश्योरेंस का नाम नहीं दिया, तो सर क्या नाम दिया? इसको इन्होंने नाम दिया it is a fact finding and reporting exercise. Come on, it is a fact finding and reporting exercise. यानी आपने फैक्ट्स को ढूंढना है और जो फैक्ट्स मिलेंगे उनको आप कहीं ना कहीं रिपोर्ट करके चलोगे। सर फैक्ट फाइंडिंग और रिपोर्टिंग बड़ा बड़ा नाम लग रहा है, इसको कंसाइज करो तो अगली लाइन में क्या बोलते हैं? Auditor has to report the facts as these are. जो उसको फैक्ट्स मिलते हैं वही के वही उसको रिपोर्ट करना है। तो सर सबसे पहले इसका एक्सरसाइज को हम नाम देते हैं, बड़ा अच्छा नाम दिया, बड़ा ही प्यारा नाम दिया, नामकरण किया गया पंडित जी ने। क्या नाम दिया sir? Fact finding and reporting. फिर से बोलो, फैक्ट फाइंडिंग एंड रिपोर्टिंग, दोनों को मिलाया तो क्या कहता है? रिपोर्टिंग द फैक्ट्स। अब हम वो जो डिस्कशन कर रहे थे ना ऊपर, उस पर आ जाओ। देखो क्या कहता है, ही वुड, इसका मतलब इसने और बताया रिपोर्ट, रिपोर्टिंग द फैक्ट्स का, he would have to state whether the confirmations have been received और नॉट। ये आपने बस फैक्ट यहां पे लिख के चलना है। अब इसकी जो एक्सप्लेनेशन है, ठीक है, ये यहां आएगी। इसके बाद इसको हम आगे पढ़ेंगे, बट इससे पहले हम ऑडिट और रिव्यू के बारे में थोड़ा सा ज्ञान इकट्ठा करेंगे। So let me use a different highlighter. क्या कहता है? Auditor can issue a assurance report in case of audit and review engagement. अब सर अश्योरेंस का क्या मतलब होता है वो इन्होंने अगली लाइन में बताया। अश्योरेंस का मतलब है जब मैं बोलता हूं रीजनेबल अश्योरेंस, जब मैं बोलता हूं लिमिटेड अश्योरेंस, जब मैं बोलता हूं एब्सोल्यूट अश्योरेंस, तो ये अश्योरेंस ले कौन रहा है? सर ऑडिटर ले रहा है। कहीं ना कहीं ऑडिटर जब कंफर्टेबल है तो वो एक अपना ओपिनियन दे पा रहा है कि हाँ भाई हाँ फाइनेंशियल स्टेटमेंट एकदम चकाचक है। सो ये क्या है? ऑडिटर प्रोवाइड्स द कंफर्ट। जो कंफर्ट उसको मिला है वो कंफर्ट किसको पहुंचा रहा है सर? ये यूजर ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स तक। कैसे पहुंचाता है? अपना ओपिनियन देके। यस और नो?
क्या मैं अपना ओपिनियन देके ही यूजर्स ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट को बोलता हूं चिंता मत करो, जिस कंपनी में तुमने पैसे लगाए हैं उसमें कोई दिक्कत नहीं है? Yes sir. So auditor provides the comfort to whom? To the users of financial statement. So वो कंफर्ट कब दे पाएगा सर? जब वो खुद सेटिस्फाइड होगा। किसको लेके? कि मैनेजमेंट ने जो भी बातें कही हैं, फिर से बोल रहा हूं, मैनेजमेंट ने जो भी बातें कही है, जो मैनेजमेंट की दिल की बातें होती है उसको असर्शन कहते हैं। तो मैनेजमेंट ने जो भी बातें कही है यूजर्स को, वो एकदम चकाचक है। सर ये क्या मस्त आंसर चल रहा है ना, फ्लो में आप फील ले रहे हो क्वेश्चन की। क्वेश्चन का नाम क्या है? एब्सोल्यूट अश्योरेंस, बट उसको नाम क्या दिया? Fact finding and reporting exercise. फिर से बोलो, fact finding and reporting exercise. कहीं ना कहीं what we are doing, reporting of facts. ये बात समझ आई? हमें क्या रिपोर्ट करना है कि क्या हमें सारी कंफर्मेशंस मिली या नहीं मिली। तीन पॉइंट तो सर हो गए। अब आ जाओ ऑडिट और रिव्यू की बात करते हैं। वो अश्योरेंस एंगेजमेंट होती है। सर अश्योरेंस का क्या मतलब है? जब आप कंफर्ट देते हो to the user of financial statement. Sir comfort देने के लिए हमारे पास क्या होना चाहिए, जल्दी से बताओ। अगर मुझे किसी को कंफर्ट देना है तो मैं खुद भी तो सेटिस्फाइड होना चाहिए हूं, यस और नो? अगर आज मैं आपको बोलता हूं इस रेस्टोरेंट में जाके खाना खाओ, ये बहुत अच्छा रेस्टोरेंट है, तो मैं भी तो उसके खाने से सेटिस्फाइड होना चाहिए ना। तो अगर मुझे अश्योरेंस देनी है, इसके लिए मतलब क्या है, मुझे कंफर्ट देना है। किसको? To the user of financial statement. इसके लिए मुझे क्या चाहिए? सेटिस्फैक्शन। क्या ये इंटरलिंकिंग क्लियर है? यस और नो, जल्दी से बताओ, क्या ये इंटरलिंकिंग क्लियर है या नहीं है? क्लियर है सर। अब आप सेटिस्फैक्शन किस चीज को लेके दे रहे हो कि जो मैनेजमेंट ने बातें कही है फाइनेंशियल स्टेटमेंट में, जिसको आप अंग्रेजी में क्या बोलते हो, असर्शन, ये एकदम रिलायबल है, ये एकदम रिलायबल है। जल्दी से चार पॉइंट सारे बच्चे बताएंगे। ये है fact finding and reporting exercise, मतलब रिपोर्टिंग ऑफ फैक्ट्स, मतलब आपने रिपोर्ट करना है कि क्या हमें सारी कंफर्मेशंस मिली या नहीं। अब आप बोलोगे अश्योरेंस वर्ड यूज किया जाता है किस केस में? ऑडिट और रिव्यू एंगेजमेंट में। अश्योरेंस का मतलब है सामने वाले को क्या देना, कंफर्ट। कंफर्ट देंगे ना guys, what are you doing man, comfort. उसके लिए हमें क्या चाहिए? सेटिस्फैक्शन, कि whatever be the assertions by one user to the another they are reliable. क्या ये पॉइंट क्लियर है? अब सर एक बात बताओ, ऑडिट होता क्या है, आप कैसे देते हो ये रीजनेबल अश्योरेंस? मैं एक बात बताऊं, रीजनेबल अश्योरेंस का क्या मतलब होता है? आपको sufficient and appropriate audit evidence मिल गया, यही बोलते थे हम ऐसे 200 जब पढ़ते थे, ठीक है। तो ऑडिट क्या है? प्रोसीजर्स परफॉर्म्ड, एविडेंस ऑब्टेन्ड, और जो एविडेंस मिला उस पर आप कंक्लूजन रीच करते हो। यही ऑडिट है कि ऑडिट प्रोसीजर्स परफॉर्म्ड। ये जो आप ऑडिट प्रोसीजर परफॉर्म करते हो, इस पे क्या ऑब्टेन करते हो? ऑडिट एविडेंस, और उस एविडेंस पे अपन क्या ड्रॉ करते हैं सर? कंक्लूजन। अब नेक्स्ट लाइन देखो, यही बात लिख रखी है, यही सेम टू सेम भाषा, इसको अगर आप डॉक्यूमेंट कर दो तो इसको अपन याद है ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन में ऐसे 230 बोलते थे। ओ हो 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 सर मजा आ गया। तो यही बात लिखी है, देखो क्या कह रहा है, टू प्रोवाइड दिस अश्योरेंस आपको ऑडिट करना पड़ेगा। और सर ऑडिट क्या है? ये जीवन है, इस जीवन का यही है, यही है, यही तीनों वर्ड हैं, procedure performed, evidence collected and expression of conclusion. अब नेक्स्ट पॉइंट में ये कहता है कि आपको कितनी सेटिस्फैक्शन मिली।
ये डिटरमाइन करेगा कि आप क्या लेवल ऑफ अश्योरेंस दे सकते हो। एग्जाम्पल, अगर मुझे 100% सेटिस्फैक्शन मिली तो मैं दूंगा एब्सोल्यूट अश्योरेंस। ओहो, अगर मुझे क्या मिली, रीजनेबल अश्योरेंस, मतलब high but not absolute assurance, तो मैं दूंगा रीजनेबल अश्योरेंस, मतलब उस हिसाब से मिल गया, मतलब इस, या तो इसको ऐसे बोलो रीजनेबल पे रीजनेबल क्या लिख रहे हो सर, ठीक है, हाई मिली बट नॉट एब्सोल्यूट मिली, या फिर आपको क्या मिली, बहुत ही लिमिटेड अश्योरेंस मिली, तो फिर आप इसको लिमिटेड अश्योरेंस बोलते हो। यही तीन तरीके की होती हैं, एब्सोल्यूट, रीजनेबल, लिमिटेड। तो your degree of satisfaction determines कि आप क्या लेवल ऑफ अश्योरेंस देके चलेंगे। I hope यहां तक सारी बातें क्लियर है। बहुत प्यारा आंसर है, इसको इसी फ्लो में चलेगा। Fact finding, reporting, reporting of facts, ये रिपोर्ट करके चलो कि सारी कंफर्मेशंस मिली या नहीं, ये तीन पॉइंट तो समझ आ गए। फिर आप बताओगे अश्योरेंस वाला वर्ड यूज किया जाता है ऑडिट में और लिमिटेड रिव्यू में। फिर आप बोलोगे अश्योरेंस का क्या मतलब है, सामने वाले को कंफर्ट देना, उसके लिए आपको क्या चाहिए, सेटिस्फेक्शन, कि जितनी असर्शंस मैनेजमेंट ने दी हैं to the users of financial statement they are reliable. वो अश्योरेंस देने के लिए आपको ऑडिट करना है, मतलब procedure performed, evidence obtained, conclusion reached. माशाल्लाह, मजा आ गया। अब इसके बाद आपका फोकस आता है सर क्या, फैक्ट फाइंडिंग और रिपोर्टिंग एक्सरसाइज को क्या बोलते हैं सर? ये Related Service डोमेन में जाता है, मैंने बताया था आपको, ये मैंने कहां बताया था, ऑडिट रिव्यू नहीं है तो सर ये क्या है, ये आता है अदर Related Services में, ठीक है, अदर Related Services, यही पॉइंट यहां लिख रखा है। ये जो टाइप्स ऑफ सर्विसेज हैं ये अश्योरेंस नहीं है पहली बात तो सर क्या है, ये अश्योरेंस तो नहीं है, तो सर ये क्या है, ये Related Services डोमेन में जाएंगी। So these are in the nature of agreed upon procedure. Sir agreed upon मतलब मैनेजमेंट ने कहा ये करो और हमने एग्री किया, तो इसको अंग्रेजी में क्या बोलेंगे, agreed upon procedure to be carried out by the auditor. Auditor can't issue assurance report, तो सर क्या करेगा, he can only issue the report stating the facts. क्या उसी बात को वापस इसने अलग तरीके से बोला? हाँ सर, सेम बात बोली, he can report only the facts, he will issue a factual report. तीन बार बोला, report stating facts, factual report, report only facts. Done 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 done. So यही आपका पूरा का पूरा आंसर। एक बार लास्ट बार रिवाइज कर लेते हैं। सर क्वेश्चन क्या कहता है, ट्रेड रिसीवेबल्स की कंफर्मेशन पे बताओ, क्या सारी कंफर्मेशन मिली, क्या आपने रिकंसिलेशन देखी, तो क्या ये अश्योरेंस है? नारे बाबा ना, ये एब्सोल्यूट अश्योरेंस है। क्या हम एब्सोल्यूट अश्योरेंस वर्ड यूज करेंगे? नहीं, मन में रखेंगे बट यूज ये नहीं करेंगे। तो सर क्या बोलेंगे, it is a fact finding and reporting exercise. क्या ये पॉइंट क्लियर है? इसको अपन क्या बोलते हैं, रिपोर्टिंग द फैक्ट्स। ये पॉइंट भी क्लियर है। फिर अगला पॉइंट ये कहता है कि रिपोर्टिंग द फैक्ट्स मतलब आप रिपोर्ट करो क्या सारी कंफर्मेशंस मिली या नहीं। यहां तक बात सही है। अब इसके बारे में अब हम आगे बात करेंगे, इसको अपन क्या बोलेंगे, it is a Related Service engagement, जहां आप एग्रीड अपॉन प्रोसीजर्स करते हो। क्लियर है ये पॉइंट? यानी आपने रिपोर्ट करना है stating the facts, report only the facts, it is a factual report. ये पार्ट क्लियर है। बीच में आपने अश्योरेंस का ज्ञान देना है कि अश्योरेंस वर्ड आप यूज करते हो कहां कहां पे सर, ऑडिट में और रिव्यू में। फिर आप बताओ अश्योरेंस का क्या मतलब था? सामने वाले को कंफर्ट देना, उसके लिए चाहिए सेटिस्फेक्शन। किस चीज को लेके? कि जो मैनेजमेंट ने असर्शंस दिए to the users of financial statement, कहां गया कहां गया कहां गया, जो मैनेजमेंट की असर्शंस हैं to from one party to another, ये वन पार्टी कौन है? मैनेजमेंट टू द यूजर्स, ये एकदम रिलायबल होनी चाहिए। फिर आप बताओ ये कैसे मिलेगी assurance? Audit procedure performed, evidence obtained, conclusion reached. जितनी सेटिस्फेक्शन उस हिसाब से आपका लेवल ऑफ एश्योरेंस। तो कोई भी चीज का रट्टा लगाने की जरूरत नहीं है, जस्ट इस फ्लो में आपने इसको ध्यान में रखना है and the answer is very very easy. I am not sure if this question will be asked in May 23, but November 23 and onwards के लिए it becomes a important question. I hope आपको मजा आया। 13 मिनट्स लग गए। देखो कोई भी चीज को पहली बार करने में समय जाता है, बट अगर पहली बार अच्छे से कर लेना तो उसके बाद वो चीज एकदम कंफर्टेबल हो जाती है। अब आ जाते हैं सर क्वेश्चन नंबर 2 पे। हाँ जी, सो अब आ जाओ जल्दी से क्वेश्चन नंबर 2 पे। पानी के दो दो घूंट लगा लो, फिर बढ़ते हैं आगे। मजा आ रहा है ना? सच्ची बताना, मजा आ रहा है, फील आ रही है कि हाँ भाई कुछ आज नया सीखा। एब्सोल्यूट एश्योरेंस को क्या बोलते हैं? रिपोर्ट, fact finding and reporting exercise. ये बस आपने वर्ड याद ध्यान रखना है, मजा आ जाएगा। अब आ जाओ sir bot limited. Bot bot बोले बोटी लिमिटेड, जो भी बोलना है बोलो। बॉट लिमिटेड इज एंजॉयिंग, सर ये तो एंजॉय कर रहे हैं, हम क्यों नहीं कर रहे? हम भी तो एंजॉय कर रहे हैं ना। देखो हम भी तो पढ़ाई को एंजॉय कर रहे हैं, तभी तो मजा आ रहा है, हम भी एंजॉय कर रहे हैं हम सर ये अब अब आ जाओ चुपचाप क्वेश्चन पे आओ, थोड़ा be serious. They are enjoying cash credit facility sanction from Nariman Point Mumbai branch of KNB bank. ठीक है, तो बॉट लिमिटेड कंपनी का नाम है, केएनबी बैंक की एक ब्रांच है नरीमन पॉइंट पे, उन्होंने इनको कैश क्रेडिट फैसिलिटी दी है 250 करोड़ रुपए की, मजा ही आ जाएगा इनको। अब देखो क्या कहता है, however for practical considerations various sub limits have been fixed for the borrower for operation at Solapur, Pune, Nashik branches of the same bank. तो इन्होंने क्या किया, 250 करोड़ की तो ओवरऑल लिमिट दी है, बट ब्रांच वाइज भी इनके ऊपर कहीं ना कहीं लिमिट्स लगाई गई हैं। अब देखो सोलापुर का ब्रांच मैनेजर क्या करता है। Manager of the Solapur branch notices, उसने देखा that there are no credit transaction in the sub-limit account being operated at Solapur branch for more than 90 days. जब भी 90 डेज आता है बैंक के केस में, घंटी में क्या बजता है? दिमाग की, दिमाग की घंटी में क्या बजता है सर? दिमाग की घंटी में बजता है कहीं ना कहीं एनपीए का केस होगा। नो क्रेडिट ट्रांजैक्शन मतलब बैंक में कोई पैसा क्रेडिट नहीं हुआ है, इसका जो अकाउंट था उसमें कोई पैसा क्रेडिट नहीं हुआ है, मतलब इसने 90 दिन से ज्यादा के लिए कोई पैसा नहीं दिया है इन द ड्यू अकाउंट। अगर कोई पैसा ना दे तो क्या उसको एनपीए बोलते हैं? हाँ सर, हाँ उसको एनपीए बोलते हैं। बट याद रखना, क्या इसके ओवरऑल अकाउंट में कोई पैसा नहीं आया है या सब लिमिट अकाउंट में? सर सिर्फ सब लिमिट अकाउंट में पैसा नहीं आया है, ओवरऑल अकाउंट में तो हो सकता है आया हो। तो मुझे एक बात बताओ ना मेरे दोस्त, जब आप एनपीए की क्लासिफिकेशन मैंने आपको क्लास में सिखाई तो क्या मैंने बोला हम सब अकाउंट देखेंगे, ऐसा कोई टॉपिक पढ़ा भी था हमने, सब लिमिट अकाउंट देखेंगे या फिर हम ओवरऑल देखेंगे? अरे बाबा, हमने सब लिमिट जैसी कोई फालतू चीज पढ़ी नहीं। हमने कहा हम ओवरऑल लेवल पे देखेंगे कि क्या ये ओवरऑल लेवल पे अपने पेमेंट्स टाइम पे कर रहा है या नहीं। तो यही ज्ञान आपने किसको देना है? सीए मुन्नी को। मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए, मैंने नाम थोड़ी दिया, आईसीएआई ने नाम दिया है। CA Munni the state branch auditor of Nariman Point branch of Mumbai of KNB bank in the matter of asset classification. Sir asset classification का मतलब यही है कि क्या आप इसको स्टैंडर्ड एसेट मानेंगे या एनपीए मानेंगे। ऑल्सो, अब second point, also discuss the consideration for classifying the said account at Solapur branch. तो सर सिंपल सी बात है, सबसे पहले क्या रहा है, समटाइम्स कभी कभी किसी कस्टमर को सैंक्शन हो सकती है cash credit limit at one branch, but he is also authorised to utilise the overall limit at several other branch. For example मेरे को करोल बाग ब्रांच पे कोई लिमिट मिली है तो मैं उसको क्या लक्ष्मी नगर ब्रांच में ले सकता हूँ? ले सकता हूँ। क्या मैं अपनी नोएडा ब्रांच में ले सकता हूँ? ले सकता हूँ। तो कोई दिक्कत नहीं है। बट हाँ, हर ब्रांच के लिए कोई सब लिमिट भी फिक्स हो सकती है। तो ऑथोराइज कहीं एक पे होगी, कोई दिक्कत की बात नहीं है, बट यूटिलाइजेशन जो है, कम ऑन, यूटिलाइजेशन तो है वो आप बाकी ब्रांचेस पे भी कर सकते हो, बट हो सकता है उस यूटिलाइजेशन के लिए थोड़ी सब लिमिट लग जाए। अगेन ऑथोराइजेशन एक जगह होगी बट यूटिलाइजेशन आप बाकी ब्रांचेस पे कर सकते हो जिसके लिए कोई लिमिट लगाई जा सकती है। In such a case determination of the status of account as NPA will be determined at limit sanctioning branch. मतलब हमारे केस में लिमिट कहां सैंक्शन हुई थी सर? नरीमन पॉइंट पे। तो नरीमन पॉइंट पे डिटरमाइन होगा क्या ओवरऑल लेवल पे ये बंदा पेमेंट कर रहा है या नहीं, with respect to the overall sanction limit or drawing power and not by each of the other branches where the sub limit has been fixed. So फिर से मैं एक बात बता रहा हूं, जो ब्रांच लिमिट सैंक्शन करती है उसी को ये हक दिया गया है। किस चीज का हक सर? ये डिटरमाइन करने का कि अकाउंट एनपीए बना है या नहीं। तो एज एन ऑडिटर अब हम क्या करें सर? सिंपल सी बात है, उस अकाउंट में आप देखो क्या क्या वेरियस पर्टिकुलर्स ऑफ ट्रांजैक्शन है at the sub limit branches and क्या स्टेटस ऑफ अकाउंट है जो डिटरमाइन किया गया है considering the total position of the operation of account at all the concern branches. So कहीं ना कहीं आपने क्या देखना है, सबसे पहले जो उसके अकाउंट में ट्रांजैक्शन हुई है वो देखेंगे, प्लस आप ओवरऑल पोजीशन देखेंगे, टोटल पोजीशन देखेंगे of the operation of that account. फिर से दो चीजें क्या देखेंगे सर, क्या क्या ट्रांजैक्शन हुई है उस अकाउंट में वाइल ऑपरेटिंग दैट अकाउंट, दूसरा टोटल पोजीशन क्या है, ओवरऑल पोजीशन क्या है उस अकाउंट की। स्टैंड अलोन जो मैटर है, किसी ब्रांच में नब्बे दिन तक कोई पैसा नहीं आया, ये इररेलिवेंट है, ये आपको आई से गुमराह करने के लिए बोला। क्या हम गुमराह होंगे? नहीं सर, आपको पिघलना नहीं है, ठीक है। Hence keeping in view above, CA Munni should consider the asset classification considering the total position. फिर से कौन सी position? Total position of the operation in the of the account at all concern branches. सारी ब्रांचेस को आपको कंसोलिडेट करके देखना है टोटल लेवल पे कि क्या मुन्नी आ, मुन्नी कह रहा हूं कि क्या वो बोरोवर पैसे दे रहा है या नहीं। Regarding the sub limited branches, classification adopted by the limit sanctioning branch should be followed. यानी सोलापुर को क्या करना चाहिए सर? हम सोलापुर वाले हैं ना, हम सोलापुर वाले नरीमन से पूछेंगे, ए नरीमन तुमने इसकी क्या क्लासिफिकेशन रखी है? तो सब limit at the branches will be based on the classification adopted by the limit sanctioning branch. और हमारे केस में लिमिट सैंक्शनिंग ब्रांच थी Nariman branch. I hope this point is clear. एक बार फटाफट समराइज कर देता हूं। इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, बहुत सिंपल पॉइंट है। कहां हूं मैं? यहां हूं मैं। तो आपने बड़ा सिंपल सी बात ध्यान रखनी है। देखो, एक ब्रांच, दो ब्रांच, तीन ब्रांच, चार ब्रांच, चार ब्रांच हो सकती हैं। सैंक्शन कौन करेगा? एक। क्या मैं इससे यूटिलाइज कर सकता हूं? कर सकता हूं। क्या मैं इससे यूटिलाइज कर सकता हूं? कर सकता हूं। क्या मैं इससे यूटिलाइज कर सकता हूं? कर सकता हूं। मेरी मर्जी किसी से भी यूटिलाइज करूं, बट क्या ये दोनों तीनों अपनी अपनी लिमिट लगा सकती है? मतलब ओवरऑल लेवल पे मेरे को ढाई सौ करोड़ मिला है, बट ये कहती है पचास करोड़ से ज्यादा नहीं दूंगी, ये कहती है दस करोड़ से ज्यादा नहीं दूंगी, ये कह रही पांच करोड़ से ज्यादा नहीं दूंगी। मैंने कहा मत दो, फर्क नहीं पड़ता। सैंक्शन एक करेगा, यूटिलाइज कहीं से भी कर सकता हूं, बट मेरे ऊपर लिमिट लगाई जा सकती है। अब बात आती है क्लासिफिकेशन की, वो कौन डिसाइड करेगा? ये जिसने मुझे सैंक्शन किया ये डिसाइड करेगा मेरी क्लासिफिकेशन क्या होगी। वो किस बेसिस पे होगी? कंसिडरिंग द ओवरऑल पोजीशन जो मेरी है in the books of the bank. क्या ये बात समझ आती है? अब सर ये जो ब्रांच है सोलापुर ब्रांच, ये नरीमन की क्लासिफिकेशन कॉपी करके चलेगी। I hope this concept is fully clear to you. यही बात आपने अंग्रेजी में लिखनी है, टनाटन टन पूरे नंबर मिल जाएंगे। अब बोलो रट्टा लगाया क्या? नहीं सर, सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, समझा, आगे बढ़ गए। बस इसी तरह आगे बढ़ते रहो। ब्रेक कहां से आ गया? चुपचाप आगे चल मेरे साथ। अरे गुंजन का क्वेश्चन आ गया, तुम जानते हो गुंजन को? बड़ी ही प्यारी लड़की है। आओ आओ गुंजन से मिलाऊं तुमको। सीए गुंजन, ऐसी है गुंजन है मेरा दिल। चलो चलो गुंजन के बारे में कुछ बताए। Tax Audit का क्वेश्चन है, मजा आ जाएगा तुमको। CA Gunjan is conducting the tax audit of a company. अरे बीस मिनट हो गए, पता भी नहीं चला, जल्दी जल्दी आओ इधर। The client is engaged in the business of manufacturing and export of carpets. वो मजेदार शानदार, जो तुम बड़े वाले अपने घर लोगे ना अभी सीए बनने के बाद, एकदम शानदार वाला सी फेसिंग बंगला, उसमें तुम कारपेट लगाओगे, उसी कारपेट का धंधा है, इनसे ले लेना, सस्ता देंगे। ये वो क्या कह रहा है? Manufacturing and export of carpets turnover है हंड्रेड करोड़ इन द ईयर ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू, ठीक है। Financial statement of the company show an amount of चार करोड़, ओ हो हो, credited in the statement of PNL on account of duty drawback. So basically चार करोड़ रुपए इनके पास आ गए हैं in the PNL account on account of duty drawback. As an auditor आपने बताना क्या क्या procedure to comply with the specific reporting requirement under form three C D. तो सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ क्लॉज कौन सा। सर ये है हमारा सिंगम वाला क्लॉज। सर इसको आप सिंगम क्लॉज क्यों बोलते हो? क्योंकि आपको गाना याद है सिंगम का, मेरा सोलह का डोला छियालीस की छाती, याद है याद है याद है। तो उसमें तुमको छियालीस वाला वर्ड नहीं याद रखना, सोलह याद रखना है। अब सर ये सिंगम क्यों है? क्योंकि सिंगम ही है जिसकी आटा माजी सटकली। सर आटा माजी सटकली मतलब जो चीजें पीएनएल में क्रेडिट करनी है करता ही नहीं है। फिर से बताओ सर सिंगम क्लॉज क्यों है? क्योंकि इसकी आटा माजी सटकली, यानी जो चीजें पीएनएल में क्रेडिट करनी है वो करता ही नहीं है। वो कहता है मैं सिंगम हूं, मेरी मर्जी जो करना है करूं। तो आप बोलोगे जब भी पीएनएल में कोई क्रेडिट होने वाली चीज होती है, बेसिकली हम बात कर रहे हैं सेक्शन ट्वेंटी सर कहां का सेक्शन, कहां का 28? इनकम टैक्स एक्ट 1961 पढ़ाया होगा ना बीबी सर ने? हाँ सर पढ़ाया था। तो उन्होंने बताया होगा सेक्शन 28 में जितनी भी इनकम्स होती है उनको हम पीजीबीपी की इनकम बोलते हैं। तो उसी 28 की इनकम्स अगर पीएनएल में क्रेडिट नहीं कर रखी, यानी वो एक ही बंदा है सर, वो सिंघम है, यानी 16 का डोला क्लॉज 16। अब सर क्लॉज 16 में हम सिंपल सी बात बोलते हैं, किसकी? Duty draw back. Sir back मतलब बी फॉर बैक, तो क्लॉज कौन सा हो गया? 16 बी। आहा हा, मजा आ गया, समझ आ गया, बी फॉर बैक, तो ड्यूटी ड्रॉबैक 16 बी। तो इसके अंदर आपकी रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट देखो क्या कहती है, अंडर क्लॉज 16 बी। मैंने देखो देखो जब ये Tax Audit बना रहे थे ना जो बंदे, मैंने उनसे बात करी, मैंने कहा तुमने इसको 16 बी क्यों कहा? पहले तो कहते सिंघम वाला क्लॉज है, तो हमने इसको 16 रखा, फिर बी से बैक निकाला। चुपचाप आगे देखो क्या कहता है, प्रोफॉर्मा क्रेडिट, बेसिकली वही आपके इनडायरेक्ट टैक्सेस का कुछ पैसा वापस आना हो, duty drawback, refund of duty of customs, excise, service tax, सारे इनडायरेक्ट टैक्सेस के refund, GST, sales tax, where such credits have been admitted, the keyword here is admitted as due by the authorities and not credited to PNL, these have to be have to be reported. मतलब अगर दो कंडीशंस पूरी हुई है सर, पहली कंडीशन क्या है कि वो जो रिफंड है वो एडमिट हो चुका है, दूसरा अगर वो पीएनएल में क्रेडिटेड नहीं है तो एज एन ऑडिटर आप उसको रिपोर्ट करके चलेंगे। सर एग्जांपल बताओ, वही proforma credit, duty drawback, duty drawback के बाद आप बोल दो refund of custom duty, refund of GST, excise, sales tax, जितने भी आपके मन में आते हैं ना इनडायरेक्ट टैक्स, उनका आपने यहाँ पे एग्जांपल देके चलना है। तो एज एन ऑडिटर मैं क्या क्या वेरीफाई करूं, जब भी ये रिफंड ऑर्डर आया होगा तो इसका हमारे पास कुछ अथॉरिटीज का ऑर्डर वॉर्डर होगा, हाँ सर, तो हमने नहीं, ऑर्डर से पहले हमने एप्लीकेशन दी होगी, कम ऑन, ऑर्डर आने से पहले हमने एप्लीकेशन दी होगी, इनडायरेक्ट टैक्स जिसने पढ़ रखा उसको आता होगा, सर हमने नहीं पढ़ रखा तो सुन लो, अगर आपके पास कोई रिफंड आया तो आपने एप्लीकेशन दी होगी, तो देखो क्या क्या कॉरेस्पॉन्डेंस हुई थी। सर कॉरेस्पॉन्डेंस मतलब आपने क्या चिट्ठियां लिखी थी, क्या रिकॉर्ड्स है, क्या एविडेंस है, to determine whether the refund और claim has been admitted as due and accepted. So basically आपने पहले चिट्ठी भेजी, फिर उन्होंने आपको एडमिशन दिया, एडमिशन मतलब उन्होंने आपका एडमिट किया claim. Words admitted by the concerned authority would mean admitted by the authorities within the relevant previous year. Sir relevant previous year का मतलब है जिस साल का Tax Audit हो रहा है उस साल में एडमिट होना चाहिए। सर अगर ये 1/4/2023 को हो और जो हमारा प्रीवियस ईयर है वो 22-23, मुझे बताओ क्या रिपोर्ट होगा नहीं होगा, जल्दी से बताना कमेंट सेक्शन में। इसका नाम है क्वेश्चन का क्वेश्चन टीए, टीए मतलब Tax Audit. Tax Audit में आपने लिखना है बस यस और नो, ताकि मुझे समझ आ जाए आप शरारती हैं या बुद्धू हैं। शरारती मतलब आपको आंसर आता है तभी आप पास हो गए ना। प्रीवियस ईयर है 22-23 जिसका अपन Tax Audit कर रहे हैं, इसका जो क्लेम है वो एडमिट कब हुआ है सर? ये एडमिट हुआ है 1/4/23 को। अब आपने बताना है क्वेश्चन टीए में कि क्या ये रिपोर्ट होगा या नहीं होगा।
क्या हम इसको एडमिटेड मानेंगे या नहीं मानेंगे? अब अगला सवाल sir, therefore sir the tax auditor का काम क्या है? To scrutinize the files and subsequent records including the copy of shipping bill. Sir copy of shipping bill क्यों? क्योंकि जब आप किसी चीज को एक्सपोर्ट करते हो तभी आपको ये रिफंड्स वगैरह मिलते हैं, तो आप कॉपीज ऑफ शिपिंग बिल्स वगैरह देखेंगे। एंड साथ साथ वो तो लेंगे ही ना अपन, जो चना और हलवा आखिरी में हमेशा लेके निकलते हैं, रिटर्न रिप्रेजेंटेशन। क्या यहाँ तक पॉइंट क्लियर है? बेसिकली आपने क्या देखे, कॉरेस्पॉन्डेंस देखे, रिकॉर्ड्स देखे, एविडेंस देखे, प्लस आपने सब्सिक्वेंट रिकॉर्ड्स एंड डॉक्यूमेंट देखे जैसे कि शिपिंग बिल्स। फिर हमने मैनेजमेंट से रिटर्न रिप्रेजेंटेशन ले ली। अब सर एक क्वेश्चन का सेकंड पार्ट और था, वो हमने देखा नहीं, इग्नोर कर दिया थोड़ा सा, देखते हैं क्या कहता है। It was notice that amount of 5 lakhs of duty drawback pertaining to few export shipments has not been credited to PNL. क्या ये एडमिटेड था? हाँ sir, it was admitted on March 22। मुझे एक बात बताओ, अगर प्रीवियस ईयर 21-22 है और मार्च 22 में एडमिट हो गया, मतलब it was admitted in the relevant previous year. हाँ सर। क्या ये क्रेडिटेड है? नहीं। क्या ये रिपोर्ट होना चाहिए? The answer is yes, so she should report. क्या आंसर में यही है? Since it has not been credited, ये एडमिट हो गया on accrual basis. Accrual basis हम कहाँ सीखते हैं? सेक्शन 128 कंपनीज एक्ट का रेफरेंस दिया, ज्यादा घबराना मत। So it should be reported. वाह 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 Taj, so it should be reported under clause 16B। मजा आ गया ना, सच्ची वाला मजा आया ना, फील आई ना। तो that was all about question number 3। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन 4 के साथ। चलो जी, अब आ गया जी संजना का क्वेश्चन। एक तो नाम पता नहीं कहाँ कहाँ से लेके आते हैं ऐसे वाले भी, मुन्नी, संजना, संजू, पता नहीं। चलो जी, संजना क्या कर रही हैं आजकल देखते हैं। ये भी देखो एक अच्छा क्वेश्चन है, मैं फ्रेंकली बताऊं, Due Diligence, अच्छा पहले ही बता दिया, शिट। आओ चलो देखते हैं क्या कहता है। CA Sanjana is acting as the credit manager in the branch of a bank. Basically branch की क्रेडिट मैनेजर है। अ कंपनी, ये ए कंपनी है या अ कंपनी है, इसको जो भी है कंपनी है, इसने अप्रोच किया ब्रांच को for request of sanction of credit facilities worth 10 crore for meeting the usual business requirement. 10 crore रुपए बेसिकली इनसे कहीं ना कहीं वर्किंग कैपिटल लोन टाइप मांग रहे हैं। It is a prospective new client, ठीक है, नया एक क्लाइंट आया। She checks the past history, background of the promoters, directors, share holding pattern and nature of business. मुझे एक बात बताओ, कौन सा टॉपिक होता है जिसमें हम बैकग्राउंड ऑफ द प्रमोटर देखते हैं, बैकग्राउंड ऑफ द बिजनेस देखते हैं, पास्ट हिस्ट्री देखते हैं, शेयर होल्डर पैटर्न देखते हैं। इसी से आधे बच्चों को तो देखो क्लिक हो जाना चाहिए कि हम कौन से कॉन्सेप्ट की बात कर रहे हैं, सर Due Diligence की बात कर रहे हैं, ठीक है। उसी में हम ये सब बोलते हैं बैकग्राउंड, ये वर्ड ही बैकग्राउंड ऑफ द प्रमोटर पूरे ऑडिट में एक ही जगह आता है, वो है Due Diligence, और कहीं बैकग्राउंड ऑफ द प्रमोटर की बात भी नहीं होती। और आगे देखो क्या क्या कह रहा है, assessment of financial results, future projection, SWOT analysis. SWOT analysis भी वहीं आता है, Due Diligence की जो हम रिपोर्ट की बात करते हैं। पांच चीजें याद करते हैं, उसमें से पांचवी या छठी चीज स्वॉट एनालिसिस होता है। बिसाइड्स असेसमेंट ऑफ नेटवर्थ, ये भी कहां आता है?
वही आता है। Status of CIBIL score and position of the promoters directors in the RBI defaulter list is also verified. बहुत चीजें इन्होंने वेरीफाई कर ली। अब एक बात बताओ, प्रमोटर का आरबीआई लिस्ट में ये सब देखना, ये सब क्या है? बैकग्राउंड ऑफ द प्रमोटर देखने के तरीके और क्या है, ये सब वेरीफाई किया। She also made discreet inquiries from few of the clients of the branch engaged in the similar line of activity regarding the credit worthiness of company, its promoters and directors. So basically इन्होंने बहुत मेहनत करी, अच्छा काम किया, बैकग्राउंड चेक्स वगैरह ये सब किया। Identify the activity being performed by CA Sanjana and discuss its nature. मैं आपको एक बात बताऊं, सिंपल सी, कहना आसान है कि सर ये Due Diligence की रिपोर्ट में था, ये था, वो था, आंसर Due Diligence होना चाहिए। बट हम जब ऑडिट पढ़ते हैं तो बैंक एक जगह और करता है मेहनत इस तरह की, जिसमें वो चेक करता है कि कंपनी को लोन जो चाहिए वो क्यों चाहिए, ये क्वेश्चन पूछता है। अगर लोन ले रही है तो क्या वो लौटा पाएगी, तो वो कुछ फाइव इयर्स का कंडेंस्ड इनकम स्टेटमेंट वगैरह बनाती है, याद आ रहा है थोड़ा थोड़ा थोड़ा। फिर वो देखती है कि क्या किसी बैंक ने इसका लोन पहले रिजेक्ट तो नहीं किया था। वो आता है इन्वेस्टिगेशन में, यस और नो? हाँ सर, वो इन्वेस्टिगेशन में आता है। बट कैसे डिफ्रेंशिएट करें ये इन्वेस्टिगेशन नहीं, ये Due Diligence है? मैंने आपको आंसर बता दिया, जैसे कि ये स्वॉट एनालिसिस था, ये सिर्फ और सिर्फ Due Diligence वाले अपन टॉपिक में डिस्कस करते हैं। बैकग्राउंड ऑफ प्रमोटर, ये वर्ड इन्वेस्टिगेशन में यूज ही नहीं होता, ये सबसे पहले आपका उसी में आता है, past history of the company and background of the promoter. तो जिस बच्चे की इस टॉपिक पे अच्छी पकड़ होगी वो पकड़ लेगा इसको सबसे पहले। बट मेन पॉइंट जो आईसीएआई ने इसमें थोड़ा नया पूछा है वो ये है, discuss its nature which is purely purely study material से उठाए हुए दो तीन पैराग्राफ, जो ऐसे कहते हैं ना मोटी थ्योरी वाले पैराग्राफ होते हैं जिसमें कोई पॉइंट्स नहीं, एकदम सूखे साके पैराग्राफ, वो आईसीएआई ने यहाँ पे उठा के डाले हैं। तो सबसे पहले डिस्कस करते हैं सर, टॉपिक का नाम है Due Diligence. मैंने आपको बता दिया कैसे आइडेंटिफाई करेंगे। अब आपको इसकी नेचर डिस्कस करनी है। सर नेचर की जब हम बात करेंगे तो हमने इसको तीन पार्ट्स में बांटा है, आईसीएआई ने नहीं बांटा था, अपने को बांट के चलना पड़ेगा, बिकॉज बांटेंगे तो क्या है ना, अंग्रेजों ने एक बड़ी अच्छी चीज सिखाई थी, डिवाइड एंड रूल। तो जब भी एक ढेर सारी चीजें एक साथ कवर करनी हो तो घबराना नहीं है, डिवाइड एंड रूल, उसको डिवाइड करो, रूल करो। पहला पार्ट बनाएंगे उस पर रूल करेंगे, दूसरा पार्ट बनाएंगे उस पर रूल करेंगे, फिर तीसरे पार्ट पे रूल करके चलेंगे। एंड इससे एक बात और दिख जाती है कि Due Diligence का टॉपिक इंपॉर्टेंट है फॉर मई एंड नवंबर 23 एग्जाम्स। मतलब मई में पूछ लिया तो बढ़िया है, नवंबर में नहीं आएगा, बट अगर मई में नहीं पूछा so very very important for November exam. तो सबसे पहले क्या कहता है sir, due diligence is a measure of prudence activity and assiduity. Acidity नहीं कहा, एसिड्यूटी। एसिड्यूटी मतलब किसी चीज को केयरफुली एग्जामिन करके चलना प्रॉपर फोकस के साथ, ठीक है। सो ये क्या है, एक प्रूडेंस एक्टिविटी है। प्रूडेंस मतलब आपको पता है ना, कंजर्वेटिज्म। अगर आप किसी चीज में पैसे लगाने वाले हो, जैसे बैंक है, ये बैंक किस पे पैसे लगाने वाला है, किसी कंपनी को देने वाला है ना, क्रेडिट सैंक्शन करने वाला है, पैसे देने वाला है। या फिर अगर कोई एक्वायरर है, मैं किसी कंपनी को एक्वायर करने वाला हूं तो मेरे भी पैसे लगने वाले हैं। तो ये आपको एक थोड़ा प्रूडेंस रहना चाहिए, कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल रखना चाहिए, प्लस केयरफुली एग्जामिन करना चाहिए जो, जो भी केस है। Prudence activity and assiduity. Sir टॉपिक ही ऐसा ना तो एसिडिटी हो ही जाती है, तो ऐसे याद रखना, prudence activity and assiduity as expected from and ordinarily exercised by a reasonable and prudent person under particular circumstance. ये कह रहा है ये एक ऐसी एक्टिविटी जो कोई भी बंदा करेगा जो थोड़ा भी समझदार है, थोड़ा भी केयरफुल है अपने पैसे को लेके। It is not measured by absolute standard. आप इसको वे नहीं कर सकते कि भाई इसका, इसकी इतनी प्रूडेंस है, इसकी इतनी प्रूडेंस है, ऐसा कोई वे करने का तरीका नहीं है। But depends on the relative facts of the case. तो सबसे पहले बताओ ये कौन सी एक्टिविटी है sir? It is a prudence activity और साथ में एसिडुइटी। तो आप बोलोगे इस केस में ये कौन एक्सरसाइज करेगा सर? कोई भी प्रूडेंट पर्सन होगा, कोई भी रीजनेबल पर्सन होगा, वो इसको एक्सरसाइज करके चलेगा। It is not measured by any absolute standard, कोई इसका एब्सोल्यूट स्टैंडर्ड नहीं है, but depends on the facts of the case. It implies a general duty to take care in any transaction. कोई भी ट्रांजैक्शन करो जहां पे आपके पैसे इन्वॉल्व है तो आपको ध्यान रखना चाहिए, ध्यान रखना चाहिए मतलब प्रूडेंस, एक ही बात कर रखी है। फिर से बोलो प्रूडेंस एक्टिविटी, ज्यादा प्रूडेंस करोगे तो क्या हो जाएगी? एसिडिटी। फिर उसके बाद आप बोलोगे सर किसको हुई है? किसी भी ऐसे पर्सन को जो थोड़ा प्रूडेंट इंसान है, थोड़ा रीजनेबल इंसान है, ठीक है, ये बात समझ आती है? हाँ सर ये समझ आती है। फिर इसके लिए कोई एब्सोल्यूट स्टैंडर्ड नहीं है, but it depends on the facts of the case. फिर से बोलो इसके लिए कोई एब्सोल्यूट स्टैंडर्ड नहीं है, ऑब्वियस ही बात है ना, कैसे बोल दूं मैं इतना प्रूडेंट है, कितना प्रूडेंट है, ये एक किलो प्रूडेंट है, ये ढाई किलो प्रूडेंट है, ऐसे थोड़ी होता है। आप बोलो कोई स्टैंडर्ड नहीं है प्रूडेंट का, हाँ, but facts of the case देख के बता देंगे कि ये बंदा प्रूडेंट था या नहीं। एंड ये जनरल ड्यूटी है to take care in any transaction. क्या ये प्रूडेंट वाला पैराग्राफ याद हुआ? हाँ सर। तो इस पैराग्राफ में अपन ने क्या क्या सीखा? प्रूडेंस, लिखो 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 सर, हम कहाँ लिखें? इसका प्रिंट आउट नहीं लिया गया तुमने जो मैंने तुमको पीडीएफ दिया है, ले लो चुपचाप, इसका एक प्रिंट आउट निकलवा लो पास वाले से। प्रूडेंस, फिर क्या आएगा? एसिडुइटी। सर ऐसा करना ना, आप जो ये लिख रहे हो इसकी हमको एक बार शीट दे देना Telegram चैनल पे, तो दे दूंगा। Telegram चैनल का नाम क्या है? क्लियर सीए। फिर से हमको सीए पास करना है, clear CA with Shubham Keswani. तो प्रूडेंस के बाद अपना आ गया एसिडुइटी। फिर आप बोलोगे सर ये कौन एक्सरसाइज करेगा? एनी प्रूडेंट और रीजनेबल पर्सन। सर इतनी देर से प्रूडेंट प्रूडेंट बोल रहे हो, ये कितना प्रूडेंट, एक किलो या दो किलो, कोई स्टैंडर्ड नहीं है। तो सर कैसे डिपेंड करेगा? It depends on the facts of the case. तो आपको बेसिकली रीजनेबल केयर करके चलनी ही चाहिए। क्या ये पॉइंट समझ आ गया? यस और नो? बोलो बोलो। जनरल ड्यूटी है कि आप केयर करके चलो, यही पॉइंट्स आपने लिखने, यही आपके कीवर्ड्स आंसर में होने चाहिए, बाकी बातें अपने हिसाब से बना लो, ठीक है। अब आता है सर सेकंड पॉइंट जो अपन ने क्लास में भी डिस्कस कर रखा है, it is a process of investigation. तो कहीं ना कहीं ये भी इन्वेस्टिगेशन है, but investigation of a special type जो इन्वेस्टर्स परफॉर्म करते हैं into the potential investment. Such as आप उनका क्या देखोगे, इनका क्या धंधा है, इस धंधे को चलाते कौन है, प्लस जितने भी मटेरियल फैक्ट्स हैं। देखो आम बातें देख के कोई फायदा नहीं है, मटेरियल बातें देखो जिससे आपका डिसीजन इन्फ्लुएंस हो सकता है।
Accounting standard one, disclosure of accounting policy, materiality, influencing the decision of investor. तो मटीरियल फैक्ट से फर्क पड़ता है। तो it is a process of investigation. कौन परफॉर्म करता है? पोटेंशियल इन्वेस्टर्स। किसमें परफॉर्म करते हैं? इन्वेस्टमेंट्स में। ठीक है, समझ आ गया। Investigation perform by investors into the investment, जहां आप उसका देखोगे धंधा क्या है, दैट इज द ऑपरेशन, उस धंधे को कौन रन कर रहे हैं, management and की मटीरियल फैक्ट्स। सेकंड वाला पैराग्राफ तो सर बड़ा आसान था। तो अब आपको ये सब करने के लिए क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले सर करेंगे इंक्वायरी, उससे जाके पूछो क्या चल रहा है वहां पे। So it entails conducting inquiries for the purpose of timely, sufficient and accurate disclosure. कहीं ना कहीं आपको जितने भी मटेरियल इंफॉर्मेशन है उसके लिए आपको ये इंक्वायरीज करके चलनी है, which can influence the outcome of transaction. So inquiry किन चीजों के बारे में? मटीरियल स्टेटमेंट्स एंड इंफॉर्मेशन के बारे में। फिर से इंक्वायरीज किस चीज के बारे में? मटीरियल स्टेटमेंट्स एंड इंफॉर्मेशन के बारे में। मटीरियल मतलब it can influence the outcome और ट्रांजेक्शन। नेक्स्ट पॉइंट सर, जब आपने इंक्वायरी करी, अब जो भी आपको इंफॉर्मेशन मिली है उसको आप केयरफुली स्टडी करके चलेंगे। That is careful study of financial as well as non financial possibilities for successful implementation of restructuring plans. It also involves an analysis carried out before acquiring a controlling interest. Controlling interest मतलब वो आपकी सब्सिडरी बने, इससे पहले आप उसका एनालिसिस करके चलो to determine that conditions of the business conform to what has been presented about the target business. क्या जो लोगों ने प्रेजेंटेशन में दिखाया क्या एक्चुअल में सब्सिडरी वैसी ही है या नहीं। And it can also apply, किस पे अप्लाई करता है? To recommendation for an investment और एडवांसिंग ऑफ अ लोन, जो कि हमारा केस बन गया है। क्या ये बात क्लियर है या नहीं? जल्दी से बताइए, क्या ये बात क्लियर है? हाँ सर ये बात क्लियर है। वापस एक बार डिस्कस करते हैं। हमने अभी टॉपिक क्या पढ़ा सर? सबसे पहले एक्टिविटी आइडेंटिफाई करेंगे, वो है Due Diligence, बिकॉज इसमें बात हो रही थी प्रोमोटर्स की, हिस्ट्री की और किस किस की बातें हो रही थी, स्वॉट एनालिसिस की। ठीक है, तो अपना टॉपिक बन गया Due Diligence. सबसे पहले इसकी बात करेंगे, कौन करेगा सर? ये प्रूडेंस एक एक्टिविटी है जिसमें एसिडिटी है। प्रूडेंस एक्टिविटी मतलब it is a measure of prudence activity और assiduity performed by any reasonable और अ प्रूडेंट पर्सन। It can not, इस, इसको नहीं बोल सकते एक किलो या दो किलो है, कोई रीजनेबल स्टैंडर्ड नहीं है, बट हाँ it depends on the facts of the case. So it is a general duty कि आप केयर एक्सरसाइज करके चले इन एनी ट्रांजैक्शन। पहला पॉइंट तो सर हो गया। सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट अपने क्या बोला है? It is an investigation performed by the investor into a potential investment, जहां आप उसके ऑपरेशन देखोगे, ऑपरेशंस को रन करने वाली management and material facts and information. Sir ये मटेरियल फैक्ट्स एंड इंफॉर्मेशन कैसे मिलेगी? इंक्वायरी करके। कैसे मिलेगी? कैसे मिलेगी? इधर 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 इधर, ये मिलेगी इंक्वायरी करके। इंक्वायरी करके मटेरियल स्टेटमेंट्स मिलेंगे which can influence the outcome of the transaction. Sir आप बताओ इंफॉर्मेशन मटेरियल वाली जो है वो क्या देखेंगे हम? फाइनेंशियल भी देखेंगे, नॉन फाइनेंशियल भी देखेंगे। फिर उसके बाद ये करेगा कौन? जब भी आप कोई कंट्रोलिंग इंटरेस्ट ले रहे हो तब करना पड़ेगा, या फिर आप किसी इन्वेस्टमेंट करने जा रहे हो, कोई सी भी इन्वेस्टमेंट, मतलब एसोसिएट है तो भी चलेगा, नॉर्मल इन्वेस्टमेंट है तो भी करोगे, तो चाहे कंट्रोलिंग इंटरेस्ट हो, चाहे नॉर्मल इन्वेस्टमेंट हो या लोन और क्रेडिट हो, तो आपको ये करके चलना ही चलना पड़ेगा। आई थिंक काफी डिटेल में हमने कर लिया, भले ही एक मिनट दो मिनट ले लो, फटाफट एक बार इस फ्लो को गो थ्रू कर लो and then you can move to the part number B. Sir part number B क्या कहता है? ये आपका जो क्वेश्चन था इसमें कौन था? सीए संजना ने किया Due Diligence. तो अगला सवाल ये पूछता है, would your answer be different पहले तो सवाल आता कि पहला वाला आंसर आता था कि नहीं आता, अब तो आता है ना। हाँ सर आता है। Would your answer be different if this activity was to be performed by a person not qualified as a chartered accountant? The answer is no. Due diligence तो कोई भी कर सकता है, कोई ऑडिट थोड़ी है जो सिर्फ सीए कर सकता है। Any non CA can also perform such activity, इसमें कोई भी रोक टोक नहीं है। तो यही आंसर इन्होंने दे रखा है, कोई दिक्कत नहीं है। कह रहा है exercise of prudence and general duty to care, जो आपने ऊपर पढ़े थे, this can be undertaken by any person. So ये आपने बस दो पॉइंट वहां याद करें, फिर इस्तेमाल करें। अब आता है sir last point, three areas where the identified activity can be undertaken. तो ये मैंने पहले आपको बता ही दिया। देखो सिंपल सी बात है, जब भी कोई एंटिटी में ना हलचल मचेगी, फिर से बोल रहा हूं ध्यान से समझना, जब भी किसी एंटिटी में हलचल मचेगी यानी उसको बेसिकली पैसे चाहिए, उस एंटिटी जिसको पैसे चाहिए ना उसका Due Diligence होता है। तो सर कब कब होगा ये? या तो उसके अंदर पैसे की कमी है, तो याद है इंटरनल रिस्ट्रक्चरिंग होता था, फिर एक्सटर्नल रिस्ट्रक्चरिंग होता था, याद है आपको ये पॉइंट? तो मैं कहता हूं रिस्ट्रक्चरिंग जब भी होगी तब तक Due Diligence होगा। Restructuring can be of two types, internal और एक्सटर्नल। जो इंटरनल है उसको कहते हैं कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग, और एक्सटर्नल में क्या होगा सर? एक्सटर्नल में बेसिकली होता है मर्जर एक्विजिशन, यानी कोई एंटिटी आके आपको एक्वायर करेगी जिसको अपन बोलते हैं वेंचर कैपिटल फाइनेंसिंग। मैंने कहा अगर एंटिटी एक्वायर नहीं करती तो पब्लिक को अपने शेयर्स बांट दो, that is public offerings. So first point होता है इंटरनल रिस्ट्रक्चरिंग जिसको अपन कहते हैं कॉर्पोरेट रिस्ट्रक्चरिंग। सेकंड पॉइंट है आपने बेसिकली अपने शेयर्स बेच दिए, अपना कंट्रोल बेच दिया, या तो किसी एक एंटिटी को जिसको बोलते हैं वेंचर कैपिटल फाइनेंसिंग, या फिर आपने पब्लिक के हाथों में, दैट इज पब्लिक ऑफरिंग्स। तो तीन पॉइंट क्या हो गए, corporate restructuring, venture capital financing, venture financing जो भी बोल दो, venture capital financing, and third point is public offerings. I hope these points are clear. अब आते हैं सर क्वेश्चन नंबर फाइव पे। ये तो बड़ा सिंपल क्वेश्चन है मिस्टर एस, बड़ा सिंपल है, आ जाओ देखते हैं। Professional Ethics का क्वेश्चन है, अल्ट्रा मजा आएगा। देखो क्या कहता है, mister S is a practising CA. बस दस मिनट और, दस मिनट में पूरी RTP डन डना डन डन कर देंगे। जल्दी आओ जल्दी आओ जल्दी आओ। He is a practising CA based out of Chennai. Vanakkam Chennai. During the weekends he involved himself in the equity research. क्या इक्विटी research अलाउड है? हाँ भाई हाँ। बट क्या इक्विटी research की रिपोर्ट्स पब्लिश करना अलाउड है? सवाल ये है बबुआ, देखते हैं अलाउड हो कि नहीं, आगे देखेंगे देखेंगे। And used to advise his friends, relatives and other people known to him who are not his clients. So basically ये एडवाइजरी सर्विसेज दे रहा है इक्विटी research की, बट क्या अपने किसको दे रहा है? दोस्तों को दे रहा है, रिलेटिव्स को दे रहा है, other people who are not his clients. Clients नहीं है ये, अलग तरह से दे रहा है। Apart from this, he was also involved as a paper setter of accountancy subject in the school in which he studied. क्या पेपर सेटर मैं कर सकता हूँ? हाँ, इसके लिए अपने पास जनरल परमिशन है। याद है आपको, पेपर सेटिंग ऑफ सब्जेक्ट्स के लिए जनरल परमिशन है। इवन मैं यहाँ जाके इन्विजिलेटर भी बन सकता हूँ, ठीक है। दस मिनट बचे हैं, जल्दी जल्दी लिखो, किसी को एक्स्ट्रा शीट चाहिए तो हाथ खड़ी करो, वो सब भी काम आप यहाँ पे कर सकते हो। क्या एग्रीकल्चर अलाउड है? हाँ, मेरा देश मेरा देश मेरा देश बदल रहा है, आगे बढ़ रहा है, जय जवान जय किसान, हमारा देश एग्रीकल्चर में सबसे आगे। अगर सीए एक्ट वाले बोले ना स्पेशल परमिशन चाहिए, धरना कर देंगे सारे। तो भाई साहब एग्रीकल्चर लैंड करना भी अलाउड है और एग्रीकल्चर करना भी अलाउड है, ये भी जनरल परमिशन में आता है। ड्यूरिंग द ईयर दो हज़ार इक्कीस Heavy losses were incurred in agriculture activity due to the natural calamity and he lost most of his wealth and became undischarged insolvent. Come on, क्या बन गया? अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट। तो मुझे एक बात बताओ, जैसे ही वो अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट बन जाता है तो क्या वो डिस्क्वालीफाई हो जाता है? हाँ हो जाता है। क्या हो जाता है? डिस्क्वालीफाइड। बट याद रखना, अगर इसको सेंट्रल गवर्नमेंट ने दे दिया सर्टिफिकेट, सर सर्टिफिकेट किस चीज को लेके, कि इसकी जो इंसॉल्वेंसी है ये हुई है बाय मिसफॉर्च्यून। किसकी वजह से हुई है? मिसफॉर्च्यून। मिसफॉर्च्यून मतलब वो नहीं कि कोई लड़की फॉर्च्यून ऑयल खाती है तो उसको मिसफॉर्च्यून, मिसफॉर्च्यून मतलब इसकी किस्मत, किस्मत कह रहा हूँ, किस्मत, इसकी बेचारे की किस्मत खराब थी, इस वजह से इसकी इंसॉल्वेंसी हुई है, तो फिर ये डिस्क्वालीफाइड नहीं होगा। सर ये बात आपने कहाँ सीखी? नालायकों, सेक्शन नंबर 8 पढ़ते हो तुम? हम तो सर Professional Ethics में पूरे में से पूरे नंबर लाएंगे, पढ़ते पूरा है ही नहीं, पूरे में से पूरे लाएंगे। सेक्शन 8 बात करता है डिसेबिलिटीज ऑफ मेंबरशिप की, वहां पूरी बात बताई थी कि अगर आप क्या हो अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट तो आप डिसेबल्ड हो, बट अगर आपके पास सेंट्रल गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट है कि आपकी इंसॉल्वेंसी मिसफॉर्च्यून की वजह से हुई थी, आपकी गलत हरकतों की वजह से नहीं, तो फिर आप बच जाएंगे। तो क्या कहता है, after a few court hearings finally he was declared discharge insolvent. But जैसे ही ये डिस्चार्ज हुआ, ठीक है, अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट तो नहीं बन सकता, बट जैसे ही ये डिस्चार्ज इंसॉल्वेंट हुआ तब सर्टिफिकेट देखा जाता है। आई थिंक मैंने कुछ गलत बोल दिया। जब ये डिस्चार्ज हो जाता है तब देखा जाता है कि सेंट्रल गवर्नमेंट का, हाँ हाँ सर पलटी मार रहे हो, सुनो, जब ये डिस्चार्ज हो जाता है तब देखा जाता है सेंट्रल गवर्नमेंट का सर्टिफिकेट है कि नहीं। अब देखो क्या, क्या इसको सर्टिफिकेट मिला? हाँ सर हाँ इसको सर्टिफिकेट मिला, तो क्या ये डिसेबल्ड होगा? नहीं, हमने डिस्कस कर लिया। चलो चलो आगे बढ़ो। You are required to comment on the above situation with reference to CA Act and schedules, especially from the point of view of section 8. देखो इन्होंने बता भी दिया। सबसे पहले बताओ क्या वो इक्विटी research कर सकता है? हाँ कर सकता है, बट क्या वो रिटेल रिपोर्ट पर दे सकता है? नहीं। अगर वो रिपोर्ट रिटेल रिपोर्ट देगा तो उसको अदर बिजनेस एंड ऑक्यूपेशन माना जाएगा। जल्दी से बताओ, ये है question PE, chat box in the house, जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ क्या ये जो अदर बिजनेस एंड ऑक्यूपेशन में अगर ये बंदा गिल्टी होता है तो कौन सा क्लॉज लगेगा? आपने मुझे क्लॉज बताना है, साथ में इसका पार्ट बताना है। पार्ट तो मैंने लिख ही दिया सर, आप क्या कर रहे हो? चलो स्केड्यूल बता देना, ठीक है, इसका क्या स्केड्यूल है ये बताना है, क्लॉज, पार्ट और स्केड्यूल, मजा आ जाएगा, ठीक है। अब आ जाए सर नेक्स्ट क्वेश्चन। तो इस केस में इक्विटी research करा था, बट क्या इसने रिपोर्ट दी? नहीं सर, ये सिर्फ एडवाइजरी दे रहा था, तो इसको गिल्टी नहीं माना। अगला, क्या पेपर सेटिंग अलाउड है? हाँ भाई हाँ, clause 11 part 1 first schedule regulation 190 A, 190 A, A for agriculture, agriculture allowed है, तो 190 तो आप याद रखोगे, वेरी गुड। सो 190 ए कहता है कि आप गिल्टी हो जाओगे अगर आप एंगेज करते हो इन एनी बिजनेस और occupation other than profession of CA। But याद रखना valuation of paper and agriculture land are allowed, तो उसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। डिसेबिलिटीज ऑफ मेंबरशिप के केस में अगर आप डिस्चार्ज इंसॉल्वेंट है तो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए, अगर सर्टिफिकेट नहीं है तो आप गिल्टी हो जाते हो। तो इस केस में क्या हुआ है सर, आप डिस्चार्ज तो हैं और आपके पास सर्टिफिकेट भी है, सो आपने कोई प्रोविजन वायलेट नहीं किया और आप अपना नाम रजिस्टर ऑफ मेंबर्स में रख सकते हो। आई होप आपको Professional Ethics वाले क्वेश्चन में मजा आ गया।
चलो जी, चलो जी, पांच मिनट और, पांच मिनट और, बस पांच मिनट और। I think question six will be the last question. No no sir, seven भी है। सिक्स और सेवन बड़े इजी क्वेश्चन है, बड़ा मजा आएगा तुमको। उसके बाद देखो मैं क्या लिखा है यहाँ पे, डन डना डन डन, बस सिक्स और सेवन और करेंगे, पांच मिनट दस मिनट की बात है। आओ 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 आओ, सिक्स पे आओ। Secretarial staff of quality review board. Sir quality review board मतलब Quality Review इज इंपॉर्टेंट। ओहो हो, किसके लिए? अगेन मई नवंबर 23, May 24 सबके लिए इंपॉर्टेंट है, इसमें कोई कमी मत छोड़ना। अगर May 24 में न्यू कोर्स आ गया तो Quality Review बेचारा रहेगा ही नहीं, टाटा बाय बाय बोलेंगे। Secretarial staff of Quality Review Board is in the process of preparing a panel for submission to the board to enable it to initiate reviews of quality of audit services provided by the members of ICAI. Basically इन्होंने बेचारों ने पैनल वैनल बनाया और उन्होंने बोला किस किस क्लाइंट, किस किस ऑडिट एंगेजमेंट को अपने Quality Review करके चलेंगे। So the draft panel has been prepared by Mister P, a junior staff of Quality Review Board. ठीक है, Quality Review Board किसका होता है? बेसिकली इसमें सेंट्रल गवर्नमेंट की चलती है। It has moved up in hierarchy for vetting up by senior staff, और सीनियर स्टाफ है आर। तो पी ने काम किया और आर ने उसको चेक किया। उसमें उसने देखा कि कौन कौन सी डिफरेंट एंटिटीज हैं audited by the different audit firms. तो इसके पीछे का जो कॉन्सेप्ट है वो मैं आपको बता देता हूं। जिन ऑडिट्स पे, जिन ऑडिट्स पे एनएफआरए एप्लीकेबल है, मैं फिर से बता रहा हूं, बेसिकली ऐसा बोलते हैं, चलो जिन कंपनीज, जो कंपनीज, जो कंपनीज एनएफआरए की एप्लीकेबिलिटी में आती हैं उनका Quality Review, फिर से बोल रहा हूं, जो कंपनीज एनएफआरए, सर एनएफआरए मतलब नफरा, बेसिकली बड़ी बड़ी कंपनीज, याद है आपको, हजार पांच सौ हजार, नहीं उल्टा कर रहे हो सर, पांच सौ हजार पांच सौ। सर आपने कैसे बनाया ये मैं बताता हूं। Paid up share capital greater than equal to 500 crore, और जो टर्नओवर है, गलत पेन से, paid up share capital greater than equal to 500 crore, जो टर्नओवर है greater than equal to 1000 crore, और बोरोइंग्स, ठीक है, अगर ये greater than equal to 500 crore है तो इस पे एनएफआरए एप्लीकेबल हो जाता है। तो जिस पे एनएफआरए एप्लीकेबल है उसका Quality Review तभी होगा जब एनएफआरए रिकमेंडेशन देगी, वरना Quality Review Board अपनी मर्जी से इनके ऑडिट्स का रिव्यू नहीं कर सकता। तो अब देखते हैं क्या क्या एप्लीकेबिलिटी में आता है। क्या पहला वाला एप्लीकेबिलिटी में आ रहा है? जल्दी से बताओ। 500 मीट हुआ? नहीं सर। क्या 1000 मीट हो गया? हाँ भाई हाँ, तो ये एनएफआरए की एप्लीकेबिलिटी में आ गया। क्या ये सही सिलेक्शन है? नहीं, it is a wrong selection. तो बोलेंगे पै, it is a wrong selection. चलो सर अगला वाला देखते हैं। PQR, it is a listed entity. एक बात बताओ, अगर कोई एंटिटी लिस्टेड ही है, ठीक है, एनएफआरए की एप्लीकेबिलिटी ये तो सिर्फ बाकी बची हुई कंपनीज के लिए करते हैं, उससे पहले क्या आता है? लिस्टेड एंटिटी, फिर बैंक वाली कंपनीज आती हैं, फिर आते हैं उसके साथ सर इंश्योरेंस कंपनी, उनमें एसी चलता है तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेटिंग कंपनी, याद आ रहा है थोड़ा थोड़ा। तो सर एक बात बताओ, जो लिस्टेड है तो क्या उस पर एनएफआरए एप्लीकेबल हो गया? हाँ सर, ये भी रॉन्ग सिलेक्शन।
अगली इंश्योरेंस कंपनी, मैंने पहले ही बता दिया इंश्योरेंस और बैंकिंग आती है एनएफआरए की एप्लीकेबिलिटी में, रॉन्ग सिलेक्शन। अगली आती है सर अनलिस्टेड। अब देखते हैं क्या ये 500 मीट कर रही है, नहीं। क्या ये 1000 मीट कर रही है, नहीं। क्या ये 500 मीट कर रही है? तो इकलौती सही सिलेक्शन जो जूनियर ने करी वो ये करी। सर ये तो हमारे जैसा है, आर्टिकल जैसा, ठीक है। तो यही इकलौती सही सिलेक्शन है, बाकी सारी सिलेक्शन गलत है। तो यहाँ इन्होंने देखो पूरी एनएफआरए की एप्लीकेबिलिटी बता रखी है, लिस्टेड 500, 1000, 500, लोन्स डिपॉजिट्स एंड डिबेंचर, यही लोन्स डिपॉजिट्स एंड डिबेंचर की वर्डिंग्स हम ऑडिट कमेटी में यूज करते हैं। फिर इंश्योरेंस बैंकिंग, इनमें बहुत बिजली खर्च होती है तो कंपनीज एंगेज इन इलेक्ट्रिसिटी। फिर बाकी कोई पब्लिक इंटरेस्ट में आ जाए या जिसकी 20% से ज्यादा कंसोलिडेटेड इनकम और नेटवर्थ में शेयर है उसको भी अपन इसमें इंक्लूड करते हैं। बट याद रहे that is incorporated and registered outside India. So Quality Review Board can review the audits of companies governed by NFRA rules only and only, फिर से बोल रहा हूं, only and only in case reference is been made by NFRA, जो मैंने आपको यहाँ पे ये लाइन बताई थी। हम तभी कर सकते हैं इन कंपनीज का एनएफआरए वैल्यू का जब एनएफआरए रिकमेंडेशन दे। कंसीडरिंग द अबव, जो ये ऊपर वाली तीन कंपनीज हैं, कौन कौन सी, एक्स वाई जेड, पी क्यू आर और X insurance, X Y Z, P Q R and X insurance, इसमें एनएफआरए के पास क्वालिटी देखने की पावर है, तो क्यू आर भी इनका ऑडिट खुद नहीं कर सकता। He can undertake the audit only of double A Z limited, तो डबल ए जेड का कर सकता है। ये बाकी वाले जो नेम है it is not proper and A A Z is proper. क्या हम इतना कंक्लूजन लिख के आ जाएंगे? हाँ सर, कॉन्सेप्ट भी क्लियर है, मजा भी आ गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर 7, लास्ट क्वेश्चन। खुशी करो, हाँ स्माइल, खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। चलो जी लास्ट लास्ट लास्ट, देखो एक घंटे में पूरी RTP करा दी, जान लोगे क्या? जान लो। अब सुनो, लियू प्राइवेट लिमिटेड, एक तो नाम कहां से लाते हैं ये क्यूट क्यूट से। Liu private limited is a company based out of Mumbai. Company had an authorised capital of 200 lakh and a paid up capital plus reserves. जब भी paid up capital plus reserves आए, इसका मतलब किसकी बात हो रही है? कारो की एप्लीकेबिलिटी की तरफ जाएंगे। वैसे क्वेश्चन का लास्ट लाइन पढ़े क्या? नहीं सर, उससे कुछ समझ नहीं आ रहा, चुपचाप पूरा क्वेश्चन पढ़ो, शॉर्टकट नहीं मारना। Paid up capital plus reserves कितनी है? 95 lakh as at 31 March. During the audit for the year 31 March 2020 कुछ होगा ये। Messrs Y and associates noted the following points. जो ऑडिटर था उसने ये सब चीजें देखी। क्या क्या देखा? On 15th December company had total bank borrowings of 75 lakh, ठीक है। On the said date company received a new loan of 30 lakhs. क्या इसकी टोटल बोरोइंग्स 1 करोड़ से ज्यादा हो गई? हाँ सर, 1 करोड़ से ज्यादा हो गई, पर प्रोजेक्ट चला गया तो उसके बाद सारा का सारा लोन रिपे हो गया। पर मुझे एक बात बताओ, मुझे पता है क्वेश्चन कारो की एप्लीकेबिलिटी का, तो चुपचाप बताओ ना जल्दी से। अगर किसी भी पॉइंट पे 1 करोड़ से ज्यादा हो जाते तो का, क्या कारो एप्लीकेबल हो जाता है? हाँ सर, हाँ एप्लीकेबल हो जाता है, तो चुपचाप यहाँ लिख दो एप्लीकेबल, तुमको भी आगे पता चल जाएगा मेरे साथ साथ। During the financial year a new proceedings, अब आएगा मजा क्योंकि कारो वाले क्लॉजेज अपने को हिट करने हैं। A new proceedings was initiated against the company for holding a benami property worth 2.5 crore. मुझे एक बात बताओ, बेनामी प्रॉपर्टी के केस में रिपोर्टिंग कब होती है? जब प्रोसीडिंग्स होती है या ऑडिटर को लगता है? सर जब प्रोसीडिंग्स होती हैं। तो the keyword here is proceedings. अगर प्रोसीडिंग्स हैं तो एज एन ऑडिटर आपने ये रिपोर्ट करना है कि क्या इन प्रोसीडिंग्स के बारे में कंपनी ने नोट्स टू अकाउंट्स में दिखाया कि नहीं। सर नोट्स टू अकाउंट्स में दिखाना ये कहां लिखा है? स्केड्यूल 3 में। So this clause is a intersection of schedule 3। Company की लीगल टीम ने एडवाइस किया this case would not withstand the law and would be dismiss during the year. हमको ढेला फर्क नहीं पड़ता, सिंपल सी बात है, आपको इसके बारे में कारों में रिपोर्ट करना है, मतलब करना है। क्लॉज कौन सा सर? क्लॉज होगा हमारा 1, सब क्लॉज होगा पीपीटी रिवैल्यूएशन बेनामी 5, पैरा 3, CARO 2020। ठीक है, अब आओ सर नेक्स्ट पार्ट। कंपनी को हुआ कैश लॉस, कैश लॉस यानी 17 का खतरा। सर कब हुआ? 39 लाख का during the financial year compare to a cash profit of 15 lakh. मुझे एक बात बताओ, 17 क्लॉज में क्या लिखा था? Whether company has incurred cash loss in the current year and preceding year, if yes report the cash loss. ठीक है, आपने ये बात रिपोर्ट करके चलनी है। मुझे एक बात बताओ, अगर एक साल में कैश लॉस है और दूसरे साल में कैश प्रॉफिट, तब भी रिपोर्ट करेंगे? हाँ करेंगे। ऐसा कहां लिखा है सर? ये कारो के गाइडेंस नोट में लिखा है, ये कारो के गाइडेंस नोट में लिखा है। तो इस केस में भी हम आपकी यहाँ पे रिपोर्टिंग करके चलेंगे ही चलेंगे। During the year Y and S Associates has offered to resign from the acting as the company's auditors. Sir Y and S कौन है? हम एक ऑडिटर हैं वाई एंड एस, ठीक है। इन्होंने क्या किया? ऑफर किया है to resign from the company, however they later decided to postpone their resignation. At the conclusion of audit, there was a difference of opinion between the two article assistant Jack and Jill went up the hill, who were assigned to the engagement concerning disclosing the points above. मुझे एक बात बताओ, रेजिग्नेशन कब रिपोर्ट करेंगे? जब रिजाइन हो चुका हो या फिर रिजाइन उन्होंने सोचा है? सर सोचने से, सोचने को थोड़ी रिपोर्ट किया जाता है, तो रेजिग्नेशन को कोई रिपोर्ट नहीं करेगा। बट रेजिग्नेशन का क्लॉज कौन सा होता है? 17 में कैश लॉस हुआ तो ऑडिटर 18 में चले गए, तो क्लॉज 18 की, सर आपको 18 लिखना नहीं आता, बड़ी गलत बात है, 18 की रिपोर्टिंग नहीं होगी। ये पॉइंट क्लियर है। Jack was of the opinion, चलो जैक के ओपिनियन पढ़ते हैं, बढ़ाया Jack, that proceeding initiated under benami need not be disclosed since expert legal team, भाड़ में जाए एक्सपर्ट लीगल टीम से फर्क क्या पड़ता है, चुपचाप प्रोसीडिंग चल रही है तो रिपोर्ट करो ना। जैक को देखो कुछ नहीं आता, जैक ने क्लास ही नहीं पढ़ी ऑडिट की। अगला point, however he insisted that cash loss should be disclosed. तो जैक को कैश लॉस का तो पता है, आधी अधूरी नॉलेज है, कोई बात नहीं। Jill was of the opinion that CARO is not at all applicable. Jill तो बता, जिल का तो मतलब गॉन केस है, ठीक है। जिल क्या है? Gone case. Sir gone case क्यों? कह रहा कारो ही एप्लीकेबल नहीं है, इसको तो इंटर ही नहीं आता, फाइनल का क्वेश्चन दे दिया बताओ जिल को। सो कारो एप्लीकेबल है क्योंकि मैंने आपको बोरोइंग की बात बता दी। अब आपको पता चल गया क्वेश्चन कारो का, क्योंकि यहाँ पे आगे आके इन्होंने कारो की बात करी। सीधा सीधा ऐसे लिखता क्यों नहीं क्वेश्चन के ऊपर कारो क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन, फिर हम उस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचें। पहले लिखेंगे 50 कहानी, फिर लिखेंगे जाके बीच में थोड़ा सा कारो, ऐसे करेंगे तो फिर क्या होगा, मजा थोड़ी आता है। सीधा सीधा लिखो कारो क्वेश्चन।
They both approach the firm's partners Y and S to resolve their argument. Y supported Jack's point of view, S supported Jill point of view. ऐसे ही होता है। अब आप बताओ आप किसकी तरफ हो, तो भाई मैं बोलता हूँ दोनों ही बुद्धू हैं। जिल तो बुद्धू है, जैक भी बुद्धू है, जैक थोड़ा सा बुद्धू है। मतलब जैक का ये कहना ठीक है कि कैश लॉ डिस्क्लोज होगा, बट ये कहना कि बेनामी वाला नहीं होगा तो वो भी होगा। तो पहले इन्होंने कारों की एप्लीकेबिलिटी बताई, वो आपको ऑलरेडी आती होगी। इसके लिए मैं आपको एक छोटा सा टेक्निक बताता हूँ। बस्सी प्राइवेट लिमिटेड, कोई सेंस है इस बात की? ये बस्सी का डायलॉग है ना सर। बस्सी प्राइवेट लिमिटेड मतलब B for B A for banking, S for small company, दूसरा S for section 8 company and I for insurance company. फिर से बस्सी प्राइवेट लिमिटेड मतलब मजा आ गया ना, banking, B A for banking, S for small, S for section 8 company and I for insurance company. Sir ये वन पर्सन कैसे याद रखेंगे, बस्सी 10 लोग थोड़ी है, वन पर्सन ही है। मैंने बोला था प्राइवेट लिमिटेड। प्राइवेट लिमिटेड ऐसी कंपनी जो ना किसी पब्लिक की होल्डिंग है ना सब्सिडरी है, और लिमिट आपको बताइए 1 करोड़, 1 करोड़ और 10 करोड़। याद रखना borrowings at any time during the financial year देखते हैं तो कारो इज एप्लीकेबल, ये हमने ऑलरेडी डिस्कस किया। वन ई की रिपोर्टिंग होगी, मैंने किस तरह से लिखा था, वन फाइव लिखा था मैंने, मुझे याद आ रहा है मैंने बड़ा गलत तरीके से लिखा था। हाँ वन फाइव नहीं होता बाबा, ये वन ई होता है। ओहो ठीक है, तो वन ई की रिपोर्टिंग होगी, इन्होंने भी वन ई लिखा है, आपको आई होप पता हो वन ई। अच्छा वन डी होता तो रिवैल्यूएशन। 17 कैश लॉस ये रिपोर्ट होगा, 18 की रिपोर्टिंग की जरूरत नहीं है। क्यों सर रिपोर्टिंग की जरूरत नहीं है? बिकॉज ये इन्होंने सोचा है, सोचने को रिपोर्ट नहीं किया जाता। क्वेश्चन नंबर 8 ऑलरेडी हमने जो एनबीएफसी की क्या थी शानदार वाली जो वीडियो हमने आपको दी अमेंडमेंट वाली, उसमें ऑलरेडी कवर कर रखा है। So that all, let's learn with fun, यही था इस वीडियो में। 55 minutes 4 seconds, done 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 done. I hope you enjoyed this session. RTP May 23 के जितने भी शानदार क्वेश्चन हमने कर लिए, I am not sure how much they are relevant for your coming exam, but yes करना था कर लिया। अपनी तरफ से ना हमको कोई कमी नहीं छोड़नी चाहिए। मैं आपको एक बात बता रहा हूँ, एज अ स्टूडेंट मेरी हमेशा से ये मनोकामना रहती थी, और एज अ सिंधी कभी कोई कमी मत छोड़ो, जितना बटोर सको बटोरो। एंड ये तो नॉलेज है, आज नहीं तो कल काम आएगी। यूं ही खुशी खुशी मन ला के पढ़ते रहें, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। वीडियो अच्छी लगी तो do like it, share with your friends who are giving the exams, and yes comment करके बताओ कैसा लगा। मुझे आपके कमेंट पढ़ के बड़ी मोटिवेशन आती है। विश यू द बेस्ट, यूं ही लगे रहो, अच्छे से रॉक करना एग्जाम्स में।